हन जी राम राम जी क्या हाल चाल आपके उमीद करता हूँ आप और आपका परिवार ठीक ठाक होगा HSSCET का एक्जाम वाथा 5 और 6 नुवंबर को अभी 3 दिन पहले रिजल्ट आया है आप सभी को ये पता चल गया कि आपके नंबर कितने हैं और आपको ये पता चल गया कि कितने लोगों ने क्वालिफाई किया है कितने लोगों ने डिसक्वालिफाई किया है अब आपको ये भी पता चल गया कि टोटल कितने बच्चे ऐसे हैं जो qualified हैं जो आगे संभावित है उनको नोकरियों में option मिले लेकिन आपको ये नहीं पता कि आप qualified होने के बावजूद भी आपके पास और अन्यसा भी डाटा है लेकिन आपको ये नहीं पता कि आपका पटवारी में अपने फोरम भर दिया तो आपका admit card आएगा नहीं आएगा आपने police के लिए apply तो कर दिया आपका admit card आएगा नहीं आएगा आएगा आपको नहीं पता लेकिन उसने exercise inspector के लिए apply तो कर दिया लेकिन उसको ये येकिन नहीं है कि उसका admit card आएगा नहीं आएगा क्योंकि समस्चा ये है कि forum सभी के बरवाई जाएंगे जितने भी लोग qualified होंगे admit card के वल उसी का आएगा जो च्यार गुणा में टोप च्यार गुणा में list में आएगा तो यहाँ पर इस समस्चा का समादान क्या है qualify nature की जिन बच्चों ने qualify कर लिया जिन के पास ये योग्यता है और जिन के पास भरती की योग्यता है कि गराम सच्यों की भरती आपकी graduation base पे है ये योग्यता है और साथ में उसकी CET qualify उसने कर लिया ये योग्यता है तो वो उसमें fight कर पाऊंगा लेकिन सरकार ने भी तक ऐसा नहीं किया है सरुडेंट ने मिलकर बहुत बार परियास किया है लेकिन वो resultful नहीं हो रहा है तो एक अंतिम परहार अब मान सकते हैं इसको ये दी सरकार आप मान जाए तो बहुत अच्छी बात होगी सरकार को पता नहीं क बरती के लिए 33,00,000,000 अपलाई थोड़ी करेंगे क्योंकि सभी graduation pass नहीं है सभी commerce पास नहीं है सभी physical effect नहीं है तो ऐसा नहीं है कि पुलीस की बरती के लिए सारे के सारे बच्चे आएंगे कलर की बरती के लिए सारे के सारे आएंगे पतवारी की बरती के लिए 33,00,000 बच् ठीक है तो अब 14 तरीकों वहां पे रोतक में एक प्रोटेस्ट किया जा रहा है श्यानती पुर्योग तरीके से यदि आप वहां पे जाना चाहते हैं तो जा सकते हैं मेरे पास बार-बार मैसेज आ रहे हैं ताव कि CET क्वालिफाई को लेकर 14 जनौरी को मानसर और पारक में ब बुलंद करने ची आवाज बुलंद करने ची तो आप जरूर इसके अंदर जा सकते हैं अपने जिम्मेवारी के उपर अपने खुद के दम पर ना कि किसी ने बोला है तो जाना है आपको लगे कि हाँ वहां पर यूनिटी दिखाई जाएगी तो कुछ हो सकता है तो आप कर लिजी केवल 99 रुपे में ओफर 12 जनुवरी तक का था लेकिन बहुत सारे बच्चों ने मैसेज किया कि था हूँ हमारी पेमेंट फैल डोरी थी कल तो इसलिए उन्होंने आज बैच लेना है तो डिसकाउंट दे दी जी तो आज भी ये डिसकाउंट के अंदर चल रहा है ठीक है आप जोईन कर सकते हैं और गुरूपडी का कम्पलीट बैच आपको मातर 9.99 रुपे में सभी सब्जेक्ट हैं इसके अंदर और जनुवरी 30 तक इसमें कम्पलीट सले बस हो जाएगा आपका दिल करे तो आपके डिट याप पे विजिट कर सकते हैं धन्यवाद